इंजीनियर्स, आज के वीडियो का टॉपिक है कॉलम में किस grade of concrete का यूज करना चाहिए। पर तो आज मैं उसकी बात नहीं करने वाला हूं, आज बात करने वाले हैं पूरे स्ट्रक्चर, पूरे स्ट्रक्चर की बात करते हैं ना, कॉलम की क्यों बात करें कि पूरे स्ट्रक्चर में कौन से grade of concrete use करना चाहिए, पूरा डिटेल में जानते हैं वीडियो में।
सब्सक्राइब कीजिए सिविल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello and welcome to the world of civil Guruji, civil engineer training institute की दुनिया में आप सभी का स्वागत है। मैं सुदीप कुमार अग्रवाल, कॉर्पोरेट ट्रेनर, आप सभी के लिए सिविल गुरुजी। आज बात करने वाले हैं कॉलम नहीं, पूरे स्ट्रक्चर में कौन से grade of concrete use करना चाहिए उसके बारे में। अब ये पूरे वीडियो को मैं पहले ही पार्ट वाइज डिवाइड कर चुका हूं, आपको जिस पार्ट में चाहिए उस पार्ट में जा सकते हैं। ये वीडियो को समझ लेते हैं क्या क्या होने वाला है। सबसे पहले अपन लोग समझने वाले हैं what are the factors, किस फैक्टर्स के कारण स्ट्रक्चर के कॉन्क्रीट डिसाइड होते हैं कि उसे कौन से grade of concrete use करना चाहिए। अब वो फैक्टर्स में क्या क्या चेंजेस आते हैं, क्या क्या चीजें कंट्रोल करते हैं, उस चीज को समझेंगे। उसके बाद I S code क्या बोलता है, कौन सा grade of concrete use करना चाहिए, इसको समझेंगे। तो ये तीन हिस्सों में पूरा वीडियो होने वाला है। आपको जिस हिस्से में जाना है डायरेक्ट जा सकते हैं, परंतु मैं बोलूंगा पूरा डिटेल में जान लो। सिर्फ I S code में क्या दिया है वो जानना इंपॉर्टेंट नहीं है, वो पूरा प्रोसेस वो क्यों दिया है, हर जगह क्यों अलग अलग यूज हो रहा है, ये भी जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले समझते हैं क्या क्या वो फैक्टर हैं जो grade of concrete को डिसाइड करते हैं या फिर वो चेंज करने पे हेल्प करते हैं या जिसके कारण हमें चेंज करना पड़ता है। तो सबसे पहला हो जाता है कहां पर वो प्लेस है, मतलब जियोग्राफिक लोकेशन, वो लोकेशन कहां पर है। दूसरा, उसमें लोड्स कैसे आ रहे हैं, लोड्स ऑन स्ट्रक्चर। तीसरा, क्लाइंट या फिर जो भी आपका अदर कंडीशन है, कुछ नेसेसरी कंडीशंस होते हैं उसके ऊपर। अब परंतु लोड्स ऑन स्ट्रक्चर में भी थोड़ा सा और डिवाइड होता है। अब इसके बाद इतने तीन पॉइंट के बाद थोड़े से सब पॉइंट्स भी है। लोड ऑन स्ट्रक्चर और भी बहुत सारे फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है कि वो किस टाइप का स्ट्रक्चर है, कमर्शियल है, रेसिडेंशियल है, म्यूजियम है तो इंपॉर्टेंस फैक्टर ज़्यादा होगा, या फिर वो पर्पस, मतलब जो मैंने बताया कि वो किस पर्पस से बन रहा है उसके कारण, टाइप ऑफ स्ट्रक्चर और पर्पस ऑफ स्ट्रक्चर, इसके ऊपर भी लोड डिपेंड करता है। यही फैक्टर है जो कंट्रोल कर रहा है आपके कंक्रीट की स्ट्रेंथ, मतलब कंक्रीट का ग्रेड क्या होना है। तो अब इस फैक्टर्स को समझते हैं, ये फैक्टर क्या हो रहे हैं, क्या चेंज हो रहे हैं। मैं ये पूरे फैक्टर में से सिर्फ पहले फैक्टर की बात करने वाला हूँ। लास्ट दो वीडियो में आपको लोड के बारे में पूरा डिटेल में समझाया हूँ कि कॉलम का मिनिमम साइज क्यों हो रहा है, मिनिमम डिस्टेंस मैक्सिमम डिस्टेंस क्या होती है, कॉलम का ओरिएंटेशन क्या होता है, ये पूरा अपन लोग बात कर चुके हैं कॉलम के बारे में डिटेल में। साथ ही साथ उसमें मैक्सिमम रेनफोर्समेंट, मिनिमम रेनफोर्समेंट क्या रखना है, ये भी डिटेल में बात कर चुके हैं। इसके बाद वो भी जाके देख सकते हो। अब इस टॉपिक्स को समझते हैं कि क्यों जियोग्राफिकल लोकेशन के कारण अपना कंक्रीट का स्ट्रेंथ चेंज हो रहा है, इसको समझते हैं। तो सबसे पहले इंडिया के मैप की तरफ चलते हैं, थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। अब ये इंडिया है, इंडिया में आपको पता है एक रीजन से दूसरे रीजन तक जाने तक वाटरफॉल से लेके हर एक चीज चेंज होने लगती है। अब जहां ज़्यादा वाटरफॉल रह रहा है वहां पर क्या होना चाहिए, कंक्रीट का ग्रेड हाई होना चाहिए।
अब दूसरी बात, आपके कोस्टल रीजन में, कोस्टल रीजन में क्या हो जाता है, मरीन वाटर आता है, सी वाटर का इफेक्ट आएगा। सी वाटर का इफेक्ट आ रहा है मतलब वहाँ पर कंक्रीट इरोजन जल्दी हो सकता है। इसी के कारण सी वाटर के एरिया में कवर भी थोड़ा सा ज़्यादा देना पड़ता है और उसी के कारण यहाँ पर आपको grade of concrete भी हाई करना पड़ता है। एक और देखते हैं, आपका टेम्परेचर एक जगह से दूसरे जगह तक टेम्परेचर का भी डिफरेंस हो जाता है बहुत। तो ये दो मेन इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाता है, आपकी वहाँ पर रेन वाटर कंडीशन क्या है, वहाँ पर आसपास की सी की कंडीशन क्या है, दूसरा क्या बोलते हैं आपका टेम्परेचर कितना हाई आता है या फिर कितना कोल्ड होता है। अब इंडिया है, हर जगह अलग अलग टेम्परेचर, तो इसके हिसाब से अलग अलग जगह पे अलग अलग टेम्परेचर होता है, जिसके कारण हमें grade of concrete चेंज करना पड़ता है। वापस चलते हैं, तो इससे समझ में क्या आया, इससे ये समझ में आया, मैं छत्तीसगढ़ की बात कर रहा हूँ जहाँ रहने, यहाँ पर ना ज़्यादा पानी गिरता, ना ज़्यादा हीट है, ना ज़्यादा कोल्ड है, नॉर्मल टेम्परेचर है। अब जैसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं, छत्तीसगढ़ का एग्जाम्पल ले लेता हूँ और मुंबई का एग्जाम्पल ले लेता हूँ। अब छत्तीसगढ़ की बात करूँ तो यहाँ पर ना हैवी रेनफॉल होता, ना टेम्परेचर इतना हाई जाता कि ज़्यादा इफेक्ट क्रिएट होगा, ना फ्रीजिंग टेम्परेचर है, कभी बर्फ़ गिरी नहीं, तो हमें इसके बारे में सोचना ही नहीं कि यहाँ पर कभी बर्फ़ गिरेगी या नहीं, या फिर यहाँ पर मरीन वाटर आएगा मतलब सी वाटर आएगा जिसके कारण कोरोजन हो सकता है। वही मैं बात करूँ मुंबई में, मुंबई में क्या दिक्कत होगी, आपका सी वाटर के कारण कोरोजन आने का चांसेस रहेगा, सी वाटर के कारण अपन लोग को स्ट्रेंथ उसकी ज़्यादा रखनी पड़ेगी। वही मैं बात करूँ जम्मू एंड कश्मीर में, जम्मू एंड कश्मीर में क्या दिक्कत होगा, फ्रीजिंग टेम्परेचर है, फ्रीजिंग टेम्परेचर है तभी भी मुझे उसकी स्ट्रेंथ बढ़ा के रखनी पड़ेगी कि वो फ्रीज हो रहा है, परंतु उसको कंक्रीट साथ ही साथ रेनफोर्समेंट में ज़्यादा इफेक्ट ना क्रिएट हो। इसके कारण आप जहां रहते हैं उसके हिसाब से आपके एनवायरमेंटल कंडीशन डिपेंड करेगी, एनवायरमेंटल कंडीशन के हिसाब से grade of concrete डिपेंड कर रहा है। तो ये क्या हो गया, आपकी प्लेस डिसाइड कर दी है सबसे पहले कौन सा grade of concrete use करना है। परंतु ये जो बताता है, ये अभी अपन लोग थोड़ी देर में चलेंगे, I S code बताता है, परंतु ये मिनिमम grade of concrete बताता है कि यहाँ से डिसाइड होता है सबसे पहला। इसी कारण मैंने इस केस की बात करी, यहाँ से अपन लोग डिसाइड करते हैं मिनिमम grade of concrete क्या यूज़ करना है। जैसे छत्तीसगढ़ की एग्जांपल बताऊं तो M twenty two M twenty five use कर सकते हैं, ये माइल्ड कंडीशन में आता है, परंतु आज की डेट में थोड़ा सा सेफ्टी सेक्टर के कारण मॉडरेट कंडीशन लेके चलते हैं। माइल्ड मॉडरेट क्या है ये भी आगे चल के बात करूंगा। तो इसी कारण यहाँ पर एम ट्वेंटी के लिए ठीक है और एम ट्वेंटी फाइव आजकल यूज़ हो रहा है। वहीं मैं मुंबई की बात करूँ तो वहाँ एम थर्टी या एम थर्टी फाइव यूज़ हो रहा है, most probably M thirty five use हो रहा है। परंतु ये क्यों ऐसा यूज़ हो रहा है, वहाँ पर एनवायरमेंटल कंडीशन अलग है, मरीन लाइफ है, मरीन लाइफ के साथ सी वाटर है, सी वाटर का इफेक्ट आएगा उसके कारण। आप लोग से एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ, मिनिमम grade of concrete क्या होता है, मिनिमम grade ऑफ पीसीसी क्या होता है? मोस्ट प्रॉब्ली आप सभी को पता होगा, कहीं पता है तो कमेंट करो। साथ ही साथ कमेंट में एक और चीज कमेंट करना है, क्या कि ये कहाँ पर दिया है, आपको पता है कि नहीं। कहीं पता है तो यस लिख दो, मुझे ये नहीं जानना कहाँ पता किए, परंतु ये देखना चाहता हूँ कितने लोग ने I S code देखा है। अब देखते हैं I S code क्या बोल रहा है मिनिमम grade of concrete के लिए। मिनिमम grade of concrete मतलब grade of concrete कैसे डिसाइड हो रहा है, grade of concrete कैसे डिसाइड हो रहा है, ये I S four five six में दिया है, वही कोड जो बचपन से अपने पास है। बचपन से मतलब अपन लोग ने जब से स्टार्टिंग की है तब से I S four five six अपने साथ रहता है, साथ रहता है, परंतु इसका ध्यान नहीं दिए। इसका ध्यान देते थे ना तो हर एक चीज़ समझ में आ जाती। टेबल नंबर फाइव स्टार्टिंग में ही दिया है। अब क्या दिया है, एक तरफ दिया है प्लेन कंक्रीट, एक तरफ दिया है रेनफोर्स कंक्रीट। कुछ इंजीनियर्स ऐसे भी हैं जो प्लेन कंक्रीट भी पूछ लेते हैं, प्लेन कंक्रीट क्या है? भाई पी सी सी को ही प्लेन कंक्रीट बोल रहा है। कंक्रीट है जिसमें रेनफोर्समेंट नहीं है, इसके कारण प्लेन डाल दिए, रेनफोर्समेंट है इसके कारण रेनफोर्समेंट कंक्रीट डाल दिए, इसी को आर सी सी बोल दिए। अब यहाँ पर क्या दिए, अब ये mild, moderate, severe, very severe, extreme, ये क्या है? रुक जा, थामा थामा, इसको अपन लोग थोड़ी देर आगे में बात करेंगे। माइल्ड के केस में प्लेन कंक्रीट का कुछ नहीं दिया है, मतलब I S code भूल गया क्या? नहीं भाई भूला नहीं है, उसको स्पेसिफाई नहीं हुआ कि यहाँ पर क्या कंक्रीट यूज़ करना चाहिए, तो उसको मेंशन ही नहीं किया। परंतु मॉडरेट के लिए किया है, क्या किया है, एम फिफ्टीन। मतलब आपका ये समझ में आ गया प्लेन कंक्रीट के लिए मिनिमम grade of concrete क्या दिया है, एम फिफ्टीन दिया है, उसके नीचे का तो स्पेसिफाई किया ही नहीं है। अब यही चीज़ मैं आर सी सी की बात करूँ तो आर सी सी के लिए क्या दिया है, एम ट्वेंटी। एम ट्वेंटी से कम आप आर सी सी में यूज़ ही नहीं कर सकते। कोई आपको साइट में बोल रहा है यूज़ करना है तो आप बता सकते हो भाई सीधे सीधे। गीता में, गीता मतलब I S code में साफ साफ दे चुका है कि आपको एम ट्वेंटी ही यूज़ करना है, इससे कम यूज़ नहीं कर सकते। अब ये तो बात हो गई माइल्ड की। मॉडरेट में क्या दिया है, मॉडरेट में देखते हैं एम फिफ्टीन, कहीं आर सी सी के लिए देखें तो एम ट्वेंटी फाइव, सीवियर की बात करें तो एम थर्टी, वेरी सीवियर की बात करें एम थर्टी फाइव। अब इसके बाद एक्सट्रीम केस में भी आ गया तो एम फोर्टी। परंतु यहाँ पर जितना भी चीज़ दिया है ये ध्यान रखना, क्या लिखा है, मिनिमम grade of concrete. ये वो I S code बता रहा है इतना तो आपको कम से कम यूज करना है, परंतु हो सकता है बाकी की फैक्टर्स के कारण आपको ये grade of concrete और हाई करना पड़े। I S code एक रिकमेंडेशन देता है भाई आपको इस तरह से काम करना है, परंतु एग्जैक्ट यही काम करना है इसको अपन को डिसाइड करना है। कैसे डिसाइड करते हैं, जो आप लोग ने फैक्टर्स समझे थे ना उसी फैक्टर के कॉन्सेप्ट के हेल्प से डिसाइड करते हैं। अब ये बात तो हो गई, यहाँ पर बात करना है अपन लोग माइल्ड, मॉडरेट, सीवियर, इसी को नहीं समझ में आए, इसके लिए ना आपको मेहनत करनी पड़ेगी, ये मैं नहीं बताने वाला। हाँ भाई पूरी चीज़ मैं ही बता दूंगा तो आप क्या करेंगे, कहीं आज भी मैंने पूरी चीज़ बता दी ना तो आप I S code नहीं खोलने वाले। I S code आज नहीं खोले तो कभी नहीं खुलेगा। अब बात कर लेते हैं माइल्ड क्या दिया है, मॉडरेट क्या दिया है, सीवियर क्या दिया है, वेरी सीवियर क्या दिया है, एक्सट्रीम क्या दिया है। इसको थोड़ा सा बताने वाला हूँ, परंतु इसको पूरा समझना आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी। क्यों आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी? चीज़ें करोगे नहीं, मेहनत जहाँ नहीं करोगे वहाँ सक्सेस नहीं मिल सकता। बिना मेहनत के सक्सेस काम का नहीं है, कुछ टाइम मिलेगा वो फेल हो जाएगा। तो मेहनत करने के लिए हरदम तैयार रहो। एक छोटा सा काम है, इसको पढ़ना ही बस है। एक पढ़ के देखते हैं क्या लिखा है माइल्ड में। Concrete surface protected against weathering या फिर जो उसके अलग इफेक्ट हैं, इन सब से जहाँ पर आप बचा के रख सकते हो वहाँ पर आप माइल्ड कंडीशन ले सकते हैं। ऐसी कंडीशन तो बहुत कम होती है, तो इसके कारण ऐसी चीज़ें अपन लोग माइल्ड कंडीशन बहुत कम लेते हैं। अब मॉडरेट में क्या बोल रहा है? मॉडरेट में बोल रहा है जहाँ पर फ्रीजिंग और थॉडिंग, मतलब जहाँ पर टेम्परेचर डिफरेंस ज़्यादा ना हो, साथ ही साथ जो सरफेस रेन वाटर से एक्सपोज हो सकता है, इस तरह से सिंपल वर्ड में लिखा है। आपको क्या करना रहेगा, पढ़ना रहेगा। आपको ये I S code में नहीं मिल पा रहा, सिविल गुरुजी के एप्लीकेशन में जाइए, कम्युनिटी पोस्ट में ये पूरा पी पी टी डाल दूंगा। पी पी टी नहीं तो I S code का लिंक तो ऐड हो ही चुका होगा। ये पूरा जाइए, खुद से पढ़िए, जो समझ में आ रहा है वही कम्युनिटी पोस्ट में लिखिए। बाकी लोग हैं आपकी हेल्प करने के लिए, बाकी लोग मतलब आप ही में से कोई होगा जो आसानी से ये पूरी चीज़ों को समझ गया होगा, आपको समझाएगा। तो होपफुली ये वीडियो अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा होगा तो लाइक करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक ले बनिए सिविल गुरुजी के साथ। करना है खास तो चलो हमारे साथ सिविल की बात गुरुजी के साथ। जय हिंद, जय भारत।